दोस्तों, इस video में आज हम बात करने जा रहे हैं कि जो पंखे का coil होता है उसे किस तरीके से हम repair कर सकते हैं। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये पंखे का स्टेटर है, उषा कंपनी का ये पंखा था, उसी के अंदर से हमने खोल के स्टेटर को निकाला है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसका एक सर्किट बता नहीं रहा, एक सर्किट ख़राब हो गया है। तो आज उसी सर्किट को हम सही करके दिखाएंगे कि किस तरीके से सही कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले कैसे पता करेंगे कि इसका सर्किट सही है या ख़राब है। इसके अंदर दो सर्किट होते हैं, एक ये नीचे वाला सर्किट, एक ऊपर वाला सर्किट, और टोटल इसके अंदर 3 वायर निकले हुए हैं। इसके अंदर का जो रेड वाला वायर देख रहे होंगे ये कॉमन वाला वायर है, और ये जो ब्लैक वाला है ये हमारा रनिंग वायर है, और ये स्टार्टिंग है पीला वाला। तो सबसे पहले चलिए हम इसे चेक करके दिखाते हैं कि कौन सा इसके अंदर सर्किट ख़राब है। तो ये हमने जब रेड पे रखा और एक वायर ब्लैक पे रखा, ये सीरीज से हम जब चेक कर रहे हैं तो एक वायर ये मतलब बता नहीं रहा है, काला वाला जो रनिंग वाला है वो हमारा बता नहीं रहा। और इसी तरीके से जब हम पीले वाले को चेक करते हैं दूसरे सर्किट को तो इस पर बता रहा है। और एक बार हम इसका करंट चेक कर लेते हैं, बॉडी पे करंट तो नहीं आ रहा, तो इस पर करंट नहीं आ रहा। तो इसका क्या मतलब है कि इसका जो है एक सर्किट ख़राब है, जो रनिंग वाला सर्किट है वो ख़राब हो गया है। तो उसी को आज हम repair करके दिखाएंगे कि किस तरीके से आप भी repair कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे स्पार्क कर गया है, इसका जो कनेक्शन है वो स्पार्क कर गया है, इसी वजह से इसका एक सर्किट बता नहीं रहा है। इसके सर्किट को सही करने के लिए इसके कनेक्शन को खोलना होगा। तो यहाँ पे टाई के द्वारा ये बंधा हुआ है, तो इसको हम इसके टाई को हटा के इसके कनेक्शन को खोल लेंगे। तो हमने ये कटर के माध्यम से इसके सारे कनेक्शन को कट कर देंगे और उसके बाद में फिर आराम आराम से एक एक वायर बाहर कर लेंगे। फिर हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि किस तरीके से इसे चेक करेंगे और किस तरीके से इसके सर्किट को हम सही करेंगे। इसके कनेक्शन को हमने कट कर दिया है, इसका जो वायर था उसको हमने काट दिया है। अब एक एक करके इसके वायर को अलग कर लेंगे। इसके वायर को हमने अलग कर लिया है और इसके स्लीपिंग से हम बाहर कर लेंगे। जो इसका तार है उसे हम स्लीपिंग से बाहर कर लेंगे। बहुत आराम से करना है हमें, क्योंकि ये बहुत हल्का पतला तार होता है, तो अगर ज़्यादा हम ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये टूट जाएगा। एक तार हमसे टूट भी गया है निकालने में, खैर कोई बात नहीं, उसका भी हम जुगाड़ बताएंगे कि किस तरीके से आप उसे भी सही करेंगे। तो हमें कोशिश ये करना है कि हमसे कोई वायर टूटे ना, टूटने के बाद में दिक्कत हो जाती है। ये वायर स्पार्क कर गया था, यहाँ ऊपर वाला जो coil था, ऊपर वाला जो सर्किट था वो स्पार्क कर गया था। और यहाँ पे आप दिख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा थोड़ा बहुत, तो ये coil स्पार्क नहीं किया, उसका वायर जो था वही स्पार्क किया, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा काला हो गया। तो इसके वायर को हम निकालेंगे, अगर निकल जाएगा तो ठीक है, निकालेंगे और यहाँ पे वायर जोड़ के इसके कनेक्शन को बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पे वायर तो मिल चुका है हमें।
तो अभी इसे हम इसके वायर को बाहर करके उसके बाद में इसके कनेक्शन को बाहर कर लेंगे। तो जो पेपर हमें दिक्कत कर रहा है उस पेपर को निकाल लेंगे उसके वायर को बाहर करने के लिए। तो हम पेपर को बाहर कर लेते हैं और ये वायर इतना काफ़ी है जोड़ने के लिए, कनेक्शन बाहर करने के लिए काफ़ी है। और एक वायर नीचे वाला मिल नहीं रहा है तो क्या करेंगे, इस पर हम थोड़ा सा स्क्रैच करेंगे और सोल्डरिंग आयरन की मदद से इस पर हम टाका रख देंगे। तो अभी हमने तो इसका जो ऊपर वाला कॉइल है उसका दो वायर निकल चुका है, नीचे वाले का एक वायर निकल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों को चेक करेंगे, उसके बाद में नीचे वाले को चेक करेंगे। नीचे वाला तो हमारा सही ही था, ऊपर वाला डिस्टर्ब कर रहा था, तो पहले ऊपर वाले को चेक कर लेते हैं। तो पेपर वगैरह लगा देंगे, जिस तरीके से लगा था उस तरीके से इसके अंदर लगा देंगे। तो ये स्लीपिंग अंदर तक टाइट है पूरी तरीके से, कॉइल के बीच में फंसा हुआ है। तो किसी तरीके से हम ब्लेड वगैरह की मदद से इसे चीर के और इसे बाहर कर लेंगे। और बाहर करने के बाद में ऊपर वाला कॉइल चेक करेंगे, अगर ये सर्किट सही होगा तो यहाँ से हम तार वगैरह जोड़ के बाहर कर लेंगे, कनेक्शन को बाहर कर लेंगे। तो थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि अभी ये टूट जाएगा तो इसे भी टाका रखना पड़ेगा, इसलिए हमें बहुत आराम से करना है। तो ब्लेड था नहीं तो हम कैंची से ही कर लेते हैं, बाकी देखते हैं निकलता है कि नहीं निकलता है। तो ये निकल नहीं रहा है, तो अब इसे भी उसी तरीके से निकालना पड़ेगा जिस तरीके से हमने इस वाले वायर को निकाला था। तो चलिए इसके पेपर को पहले बाहर कर लेते हैं। पेपर को बाहर करेंगे तो ये थोड़ा सा जो टाइट है ये इसका टाइटनेस ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद में फिर आराम से निकाल लेंगे। यहाँ पे स्लीपिंग को खींच लेंगे और ये वायर बाहर हो जाएगा। तो ये दोनों तार निकल चुका है। अभी इसका जो वायर है, कॉइल का जो तार है, इसको इसके कार्बन को हटा के और अभी सीरीज से चेक करेंगे कि ये बता रहा है कि नहीं बता रहा। अगर ये सही बताएगा तो फिर इसका कनेक्शन हम कर देंगे। तो चलिए उसे पहले सिस्टम से कर लेते हैं, उसे बाहर करके ऊपर के साइड में फिर कनेक्शन करते हैं इसका। वायर को हमने बाहर कर लिया और इसका जो पेपर वगैरह वो हम लगा देंगे। कॉइल के ऊपर जो पॉलिश होती है दोस्तों उसे हम जला देंगे। उसे जलाने के बाद में फिर इसे एक बार चेक करेंगे, अगर ये बताएगा तो इसका कनेक्शन कर देंगे, इसका कनेक्शन बाहर कर देंगे। और ये हमने खुरुच लिया टाका रखने के लिए, यहाँ पे हमने स्क्रैच कर दिया टाका रखने के लिए। अब हम चेक करते हैं तो ये देख रहे होंगे ये बल्ब जल रहा है। हाँ चेक करिए, बल्ब जल रहा है, इसका मतलब सही है, नीचे वाला कॉइल सही है। और इसी तरीके से ऊपर वाले पे हमने चेक किया तो ऊपर वाला भी सही बता रहा है और इस पर करंट बिल्कुल भी नहीं आ रहा है।
तो ये हमारा जो है स्टेटर सही हो चुका है। इसका नीचे का कॉइल और ऊपर का कॉइल सर्किट अब बताने लगा, पर हमने यहाँ पे अभी चेक करके आपको दिखाया, ये कॉइल एकदम सही हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका कनेक्शन करने वाले हैं। अभी ये 3 तार पे था, इसके अंदर 3 तार लगा हुआ था। अभी हम इसके अंदर अपने हिसाब से कनेक्शन इसका निकालेंगे, तो हम 4 तार निकालेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले 1 नंबर स्लीपिंग लेंगे और जो ये पतला वाला कॉइल है इसके अंदर हम डाल देंगे। इतना बड़ा स्लीपिंग हमें इसके अंदर वायर के अंदर डालना है जितना इतना बच जाए जो हम तार के अंदर जोड़ सकें। तो इसलिए हमें ध्यान रखना है कि थोड़ा सा छोटा ही डालें इसके अंदर, ताकि आसानी से जोड़ सकें वायर को। हमने इसके अंदर 1 नंबर स्लीपिंग डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर वायर डालेंगे, 4 वायर डालेंगे और वायर डालने के बाद में इसके नीचे वाले और ऊपर वाले पे हम जोड़ देंगे। तो हमने वायर को डाल दिया। अब इसके अंदर 3 नंबर स्लीपिंग लगाएंगे, इन वायरों में 3 नंबर स्लीपिंग पिलाएंगे और यहाँ पे डालने के बाद में इसके अंदर हम जोड़ देंगे। तो ये हमने 3 नंबर स्लीपिंग नाप लिया है और नाप के काटने के बाद में वायरों के अंदर डाल देंगे। इसके अंदर दो कलर का वायर देख रहे होंगे, एक ब्लू कलर का है, एक रेड कलर का है। तो जो ब्लू वाला है वो नीचे रखेंगे, मतलब नीला वाला जो वायर है वो नीचे के कनेक्शन पे रखेंगे हम, तो उससे हम नीचे वाला सर्किट निकालेंगे और जो रेड वाला वायर है उससे हम ऊपर वाला सर्किट निकालेंगे। तो ये हमने कनेक्ट कर लिया है और जो एक्स्ट्रा वायर है उसे हमने कट कर दिया और हमें खूब अच्छे से इसे जोड़ना है ताकि स्पार्क ना करे। तो हमने इसे अच्छे से जोड़ के और स्लीपिंग वहाँ तक, स्लीपिंग 1 नंबर जो स्लीपिंग है उसे कवर कर देना है और फिर एक्स्ट्रा वायर को खींच लेना है ऊपर की साइड। ये हमने कर दिया। इसी तरीके से हमें दूसरा वायर, रेड वाला वायर लेना है और ऊपर वाले वायर से कनेक्ट कर देना है। तो ये रेड वाला वायर लेके ऊपर वाले सर्किट से हम जोड़ देंगे अच्छे से। हमें अच्छे से जोड़ना है ताकि स्पार्क बिल्कुल भी ना करे और बाकी जो एक्स्ट्रा वायर है उसे हम कट कर देंगे। हमने कट कर दिया और उसके बाद में स्लीपिंग से कवर कर देंगे। अब इसी तरीके से जो बाकी का 2 वायर बच रहा है, नीचे एक वायर नीचे का, एक वायर ऊपर का, तो चलिए जोड़ लेते हैं। पहले ऊपर वाले वायर को कनेक्ट कर लेते हैं, ऊपर वाला सर्किट पहले निकाल देते हैं, उसके बाद में आपको हम टाका भी रख के दिखाते हैं।
अब दोस्तों एक वायर बच रहा है नीचे के सर्किट में, जो टाका रखना है उस वायर पे हमने स्लीपिंग लगा लिया। अब यहाँ पे हम कहिए मतलब सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पे टाका रख देंगे। तो अब हम इस पर टाका रखने जा रहे हैं। तो जहाँ पे हमने स्क्रैच किया था वहाँ पे थोड़ा सा रांगा वगैरह लगा के अच्छे से कुछ इस तरीके से रांगा रख देना है, ताकि जब हम लगाएं इसे तो ये अच्छे से पकड़ लें। अब यहाँ पे हम टाका रख देंगे अच्छे से। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे टाका रख दिया है और ये अच्छे से सोल्ड हो चुका है। तो ये बहुत ज़बरदस्त तरीके से जुड़ चुका है दोस्तों। जो लास्ट वायर बच रहा था उसे हमने सोल्डर कर दिया है। यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पे टाका रख दिया है, ये अच्छे से टाका हमने रख दिया है। अब क्या करेंगे, जो इसका वायर है इसे हम धागा या फिर टाई की मदद से इसे बांध देंगे। तो चलिए हम इसे सेट करके अच्छे से और टाई से बांध देते हैं। आप धागा से या फिर टाई से, आपके पास जो चीज़ मौजूद हो उससे आप बांध सकते हैं। तो हमने हमारे पास ये टाई है तो इसे हम टाई से अच्छे से बांध देंगे। तो हमने ये टाई को लगा लिया और अच्छे से टाइट कर देना है। तो ये हमने बहुत अच्छे तरीके से टाइट कर दिया। अब एक्स्ट्रा जो टाई बच रहा है उसे हम कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया, एक टाई से अच्छे से बांध दिया। अब इसी तरीके से एक टाई और लेंगे और इसे और अच्छे से बांध देंगे ताकि ये देखने में और अच्छा लगने लगे। ये हमने दोनों टाई को अच्छे से लगा दिया। अब एक्स्ट्रा टाई जो बच रहा है उसे भी कट कर देंगे और यहाँ पे जो वायर ज्वाइंट था उसे भी कट करके छील लेंगे और उसके बाद में आपको चेक करके दिखाते हैं। हमने इसके वायर को छील लिया है और जो रेड वाला वायर है ये ऊपर का सर्किट है और जो ब्लू वाला वायर है, जो नीला वाला है, ये वाला नीचे का सर्किट है। तो चलिए एक बार हम चेक करके दिखाते हैं। सबसे पहले हमने नीचे वाले सर्किट पे चेक किया तो यहाँ पे देखिए लाइट जल रहा है, तो नीचे वाला हमारा सर्किट सही है। इसी तरीके से हमने जो ऊपर वाले सर्किट पे चेक किया तो ऊपर वाला भी सर्किट बता रहा है, दोनों सही हो चुका। अब हम एक बार करंट को चेक कर लेते हैं, बॉडी पे करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो करंट नहीं आ रहा है, ये 100% सही हो चुका है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है दोस्तों। अब चलिए इसकी फिटिंग कर लेते हैं। हमने इसके coil को repair कर दिया और इसका ये कैबिनेट है, ये बॉडी है। अब इसके अंदर हम फिटिंग करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हम स्प्रिंग लगा लेंगे इस पंखे का। उसके बाद में इसका नीचे वाले जो इसका जो नीचे वाला प्लेट है उस पर रख के और अच्छे से इस तरीके से ठोक देंगे थोड़ा सा। हमने ठोक के इसे स्टेटर को बॉडी के अंदर बैठा दिया, प्लेट के अंदर बैठा दिया और इसका रिंग है, रिंग ऊपर से लगा के इसे भी अच्छे से यहाँ पे सेट कर देंगे।
ये हमने सेट कर दिया और इसके ऊपर का भी प्लेट लगा देंगे हम। हमें सेंटर में रख के इसे अच्छे से सेट करना है ताकि हम पेज इसके अंदर आसानी से लगा सकें। तो हमने सेंटर पे लगा दिया है और पेज इसके अंदर हम लगा देते हैं। लगाने के बाद में बारी बारी से हमें टाइट करना है, एकदम से एक पेज को नहीं टाइट करना है, बराबर बराबर से टाइट करना है तीनों पेज को, और इसे अच्छे से फ्री कर लेना। ये फ्री है एकदम बढ़िया से, बहुत स्मूथ चल रहा है, बहुत अच्छे से ये फ्री है। तो हम थोड़ा थोड़ा करके टाइट करेंगे, एकदम से किसी पेज को नहीं टाइट करेंगे। दोस्तों ये हमारा टाइट हो चुका है और ये अच्छे से फ्री भी है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर का जो स्टैंड होता है, कैपेसिटर वाला स्टैंड होता है, वो लगा देंगे और उसके बाद में इसका कनेक्शन हम करके दिखाने वाले हैं आपको कि किस तरीके से इसका कनेक्शन किया जाता है। हमने इसके स्टैंड को लगा दिया और इसके ये 2.5 MFD का कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर को भी इसके अंदर लगा देंगे। उसके बाद में इसका कनेक्शन करने वाले हैं। तो चलिए कैपेसिटर को लगा देते हैं। इन वायर को हमें इस होल से निकालना है, तो अभी हम क्या करेंगे, इन वायर को यहाँ से निकाल लेंगे और यहाँ पे हम कनेक्ट करके दिखाएंगे किस तरीके से जोड़ा जाता है यहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से टेस्टर या पतले पेचकस की मदद से इन तार को नीचे से निकाल लेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने तार को निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, जो एक दो कलर का इसके अंदर वायर है, एक नीला वाला एक लाल वाला। तो क्या करेंगे, एक नीला वाला एक लाल वाला एक में जोड़ देंगे। तो चलिए हम जोड़ देते हैं। अब ये हमारा कॉमन बन गया है और इसके अंदर से एक हमारा रनिंग एक स्टार्टिंग है, तो एक कैपेसिटर पर जोड़ देंगे जो एक एक वायर बच रहा है। एक बार फिर से देख लीजिए, जो एक नीला वाला है एक लाल वाला है, एक में हमने कर दिया और जो दोनों वायर बच रहे थे एक एक वायर, वो हमने कैपेसिटर पर जोड़ दिया है। तो अब ये हमारा जो है एक इसके अंदर से जो दो तार हमने जोड़ा है वो कॉमन हो गया और इसके अंदर से एक रनिंग है। तो पहले हमें चेक करना पड़ेगा कौन सा रनिंग है। तो दोस्तों हमने जोड़ दिया है, अब हम चेक करते हैं कौन सा हमारा रनिंग है। तो देख लीजिए इस पर ये उल्टा चल रहा है लाल वाले पे, और लाल वाले पे ही हमें लाइन देना है। तो इसे रनिंग बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो रेड वाला वायर है इसके अंदर से दो वायर जो जुड़ा है उसके अंदर से रेड वाला निकाल के और ये कैपेसिटर वाला रेड वाला इसके अंदर जोड़ देंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने कैपेसिटर वाला वायर कॉमन वाले पे जोड़ के और कॉमन वाले का जो रेड वाला वायर है वो कैपेसिटर पे जोड़ देंगे, तो ये हमारा रेड वाला रनिंग बन जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमने कर दिया, पलट दिया इसके लाइन को। तो अब ये सही है। अब इसके अंदर हम कैपेसिटर स्टैंड के अंदर हम आपको जोड़ के दिखाते हैं। दोस्तों हमने इसके अंदर देख लिया कौन सा रनिंग, कौन सा कॉमन, कौन सा स्टार्टिंग है। तो क्या करेंगे, जो हमारा कॉमन वाला है वो सबसे ऊपर वाले पिन पे लगाएंगे। तो कुछ इस तरीके से हम लगा देंगे इसके अंदर। ये हमने लगा दिया और टेस्टर की मदद से हम इसे जोड़ देंगे।
और उसके बाद में जो एक स्टार्टिंग वाला उसे बीच में कर देंगे। इसका हमें इस पर लाइन नहीं देना है, जिस पे हमें लाइन नहीं देना, जो हमारा स्टार्टिंग वाला वायर बच रहा है उसे हम बीच वाले पे जोड़ेंगे। ये हमने जोड़ दिया। और जो एक हमारा रनिंग वाला वायर बच रहा है वो सबसे नीचे वाले जोड़ेंगे, नीचे वाले पे जोड़ेंगे। अब इसका जो पाइप होगा उसको यहाँ पे लगा के टाइट करके और दो वायर जो पाइप से निकलेगा वो सबसे ऊपर और सबसे नीचे जोड़ देंगे तो हमारा ये पंखा चलने लगेगा।